हेलो एवरीवन, आज की इस महत्वपूर्ण क्लास में हम सामान्य अध्ययन की शुरुआत करेंगे, जो कि J C J S S C C G L यानी कि झारखंड सचिवालय के लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक होगा। इससे आपका तीस प्रश्न देखने को मिलेंगे। पेपर थ्री का यह टॉपिक है, पेपर थ्री का यह टॉपिक है जिसमें आपको सामान्य अध्ययन से तीस प्रश्न देखने को मिलेंगे। यह काफ़ी जटिल सेक्शन है और काफ़ी बड़ा सेक्शन है। इस सेक्शन को सरल बनाने का काम हमारा चैनल द्वारा किया जाएगा। हम हर एक दिन एक टॉपिक लाएंगे जिससे कि आपका यह सेक्शन धीरे धीरे कंप्लीट होगा। आज का हमारा टॉपिक होगा पाषाण काल। इतिहास को शुरुआत करते हुए हम पहले टॉपिक पाषाण काल को आज के क्लास में देखेंगे। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। भारतीय इतिहास। भारतीय इतिहास को हम लोग तीन भागों में विभाजित करते हैं। एक है प्राग ऐतिहासिक काल, एक है आदि ऐतिहासिक काल और एक है ऐतिहासिक काल। प्राग ऐतिहासिक काल उस कालखंड को कहा जाता है जिस काल के दौरान मानव द्वारा लिपि का विकास नहीं हुआ था, यानी कि मानव लेखन प्रणाली के लेखन प्रणाली के विषय में उनको जानकारी नहीं थी, लिखने की कला का विकास नहीं हुआ था। इस काल के लिए हमें जानकारी के लिए पुरातात्विक स्रोतों पर निर्भर रहना पड़ता है। पुरातात्विक स्रोत उन्हें कहते हैं जो उस दौरान के मानव द्वारा प्रयोग में जो वस्तुएं लाई जाती थी उसे पुरातात्विक स्रोत कहा जाता है। इस काल के अंतर्गत हम पाषाण युग के बारे में पढ़ते हैं। अगला है आदि ऐतिहासिक काल, जिसे उत्तर पाषाण काल कहा जाता है। इस कालखंड के दौरान तो मानव द्वारा लिपि का विकास हो चुका था, पर दिक्कत है कि उस लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता, जिसे हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। इस का हड़प्पा सभ्यता में लिपि का विकास हो चुका था, पर उस लिपि को, उस लेखन प्रणाली को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। अगला है ऐतिहासिक काल, जिसमें हमें लेखन के प्रचुर प्रमाण मिलते हैं। तो लिखित प्र, लेखन प्रणाली परिपक्व हो जाती है इस काल के दौरान। इसको हम लोग तीन भागों में विभाजित करते हैं, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत। तो आज की इस वीडियो में हम प्रागैतिहासिक काल को देखेंगे। प्रागैतिहासिक काल में हम पाषाण युग को देखेंगे। तो चलिए पाषाण युग को देखते हैं। पाषाण काल। पाषाण काल क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस काल के दौरान मानव द्वारा पत्थर के औजार उपयोग में लाए जाते थे। पत्थर के औजार के प्रयोग के, उस पत्थर के औजार के विशेषता के आधार पर इसे तीन कालखंडों में विभाजित किया जाता है: पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। तो चलिए एक एक करके हम इन तीनों को अच्छे से समझते हैं। पूरा पाषाण काल।
भारत में मनुष्य से संबंधी पहला प्रमाण नर्मदा घाटी में मिला है। जो भारत का नर्मदा घाटी क्षेत्र है वहाँ से मनुष्य के रहने का सर्वप्रथम प्रमाण मिला है। Robert Bruce Foote Robert Bruce Foote पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अठारह ईस्वी में पूरा पाषाणकालीन औजारों की खोज की। तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों कि रॉबर्ट ब्रूस फुट पहले व्यक्ति थे जिन्होंने पूरा पाषाणकालीन औजारों की खोज की थी। पल्लावरम नामक स्थान पर प्रथम भारतीय पुरापाषाण कलाकृति की खोज हुई थी। अगर प्रथम भारतीय पुरापाषाण कलाकृति की बात की जाए तो इसकी खोज सबसे पहले पल्लावरम नामक स्थान पर हुई थी। तो पूरा पाषाणकालीन औजारों की खोज सबसे पहले किन्होंने किसने की थी? तो रॉबर्ट ब्रूस फुट। और पूरा पाषाणकालीन संस्कृति की खोज सबसे पहले किस स्थान पर हुई थी? तो पल्लावरम नामक स्थान पर। पूरा पाषाण काल के मानव की जीविका का मुख्य आधार शिकार था, यानी कि पूरा पाषाणकालीन लोग शिकार करके अपने भोजन का संग्रह किया करते थे, इसीलिए इसी के आधार पर उन्हें आखेटक खाक संग्राहक कहा जाता है। आखेटक मतलब होता है शिकारी, शिकार करके अपने भोजन का संग्रह करते थे। शिकार पूरा पाषाण काल में आदि मानव का मनोरंजन का भी साधन था। मानव इतिहास का लगभग निन्यानवे प्रतिशत कहानी इसी काल के दौरान घटित हुई। जी हाँ दोस्तों, निन्यानवे प्रतिशत कहानी मानव इतिहास का लगभग पूरा पाषाण काल के दौरान घटित होती है। किस प्रकार से मानव बंदर से विकसित होते होते होमोसेपियंस यानी ज्ञानी मानव के रूप में विकसित करता है इस काल के दौरान। आग का आविष्कार इस काल का महत्वपूर्ण आविष्कार माना जाता है। आग का आविष्कार किस कालखंड में हुआ था? तो पूरा पाषाण काल में हुआ था, ये आपको ध्यान में रखना है। आगे देखते पूरा पाषाणकालीन स्थल, इससे एग्जामिनेशन में प्रश्न देखने को मिलता है, इसीलिए इसको आपको ध्यान में रखना है। भीमबेटका, ये भीमबेटका जो कि पूरा पाषाणकालीन स्थल है, ये कहाँ पे है? तो ये भीमबेटका रायसेन मध्य प्रदेश में है। तो ये आप ध्यान में रखिएगा, पूरा पाषाणकालीन स्थल भीमबेटका कहाँ पर है? रायसेन मध्य प्रदेश में है। यहाँ से अनेक चित्रित गुफाएं प्राप्त हुई है। तो ये दोनों बात आप रखिएगा याद कि भीमबेटका मध्य प्रदेश में है और यहाँ से अनेक चित्रित गुफाएं प्राप्त हुई है। कुरनूल गुफा जो कि आंध्र प्रदेश में है, यहाँ से राख के अवशेष मिले हैं। इसका मतलब है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। जैसा कि अभी हमने देखा कि आग का आविष्कार पूरा पाषाण कालीन काल का एक महत्वपूर्ण खोज था। हुंसगी कर्नाटक में है। पूरा पाषाण युग के कई पुरास्थल मिले हैं। इस स्थल स्थान से पूरा पाषाण युग के कई स्थल मिले हैं और इस स्थान में अधिकांश औजार चूना पत्थर से बनाए जाते थे। तो हुंसगी कर्नाटक की बात कर रहे हैं, यहाँ पे अधिकांश औजार चूना पत्थर से बनाए जाते थे। पटने महाराष्ट्र, भारत में पूरा पाषाण युग के दौरान शुतुरमुर्ग होते थे। तो आपको बता दें कि पूरा पाषाण युग के दौरान भारत में शुतुरमुर्ग पाए जाते थे। महाराष्ट्र के पटने पुरास्थल से शुतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष मिले हैं। इनके कुछ छिलकों पर चित्रांकन भी मिलता है। इनके कुछ छिलकों में चित्रांकन भी देखने को मिलता है। इन अंडों से संभवतः मनके बनाए जाते होंगे।
तो अगला देखते हैं मध्य पाषाण काल। भारत में मध्य पाषाण काल के विषय में जानकारी सर्वप्रथम अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में सी एल कार्लाइल ने विंध्य क्षेत्र में लघु पाषाण उपकरण खोज निकाले। तो सर्वप्रथम मध्य पाषाण काल के बारे में जानकारी किनके द्वारा की गई? तो सी एल कार्लाइल। भारत में मध्य पाषाण कालीन का सर्वप्रथम जानकारी किनके द्वारा खोजा गया? तो सी एल कार्लाइल, इसको ध्यान में रखना है। इन्होंने विंध्य क्षेत्र में सर्वप्रथम लघु पाषाण उपकरण की खोज करके निकाली थी। भारत में मानव अस्थि पंजर मध्य पाषाण काल में ही सर्वप्रथम प्राप्त होने लगता है। तो मानव अस्थि पंजर किस काल में सर्वप्रथम प्राप्त होने लगता है? तो मध्य पाषाण काल में। इस काल की खासियत क्या है कि इस काल के दौरान हमें पर्यावरणीय बदलाव के साक्ष्य मिलते हैं। पर्यावरणीय बदलाव के साक्ष्य मिलते हैं। क्या होता है कि लगभग बारह हज़ार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव आते हैं और गर्मी बढ़ने लगती है। तो जो पूरा पाषाण काल था तो उस समय पृथ्वी पूरी ठंडी थी, पृथ्वी बहुत ठंडी हुई करती थी। अनेक वनस्पतियाँ जिस प्रकार से अभी आपको देखने को मिलता है मध्य पाषाण काल में जो विभिन्न प्रकार के वनस्पतियाँ अपने आप उगने लगी, विभिन्न प्रकार के जीव भी उत्पन्न होने लगे, वैसा पूरा पाषाण काल में नहीं था। लगभग बारह हज़ार साल पहले क्या होता है कि गर्मी बढ़ने लगती है, जिससे कि क्या होता है कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगते हैं। घास वाले मैदान बनने लगते हैं तो जो घास वाले मैदान बनने का परिणाम क्या होता है कि घास खाकर जिंदा रहने वाले जानवरों की संख्या बढ़ने लगती है। तो घास खाकर जिंदा रहने वाले जानवरों की संख्या बढ़ने लगती है। उपमहाद्वीप के भिन्न भिन्न इलाकों में गेहूं, जौ, धान जैसे अनाज भी प्राकृतिक रूप से उगने लगते हैं। तो इन जैसे अनाज, गेहूं, जौ, धान जैसे अनाज प्राकृतिक रूप से उगने लगते हैं। तो हम देखेंगे कि नौ पाषाण काल आते आते मानव इन अनाजों का आ, रोपण कार्य भी शुरू कर देता है और कृषक भी बनने लगता है। और हम देखेंगे कि मध्य पाषाण काल के एक लंबे युग के दौरान मानव और जानवरों को जानवरों को पालतू बनाना भी प्रारंभ कर देता है। इस काल में पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे। अगर पूरा पाषाण काल से कंपेयर किया जाए तो इस काल के औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे, जिसे माइक्रोलिथ यानी लघु पाषाण कहा जाता था। तो माइक्रोलिथ यानी लघु पाषाण कहा जाता है जो इस काल के औजार है उन्हें। तो आपको ध्यान में रखना है कि औजार जो पूरा पाषाण काल में औजार जो बड़े हुआ करते थे, अब वो औजार छोटे होना छोटे होना प्रारंभ हो गए और पूरा पाषाणकालीन औजार भी यूज प्रयोग में लाए जाते रहे हैं। अगला है नौपाषाण युग। तो बसने की प्रक्रिया या अस्थायी निवास की प्रवृत्ति इस काल के दौरान होने लगती है। लोग एक जगह पर रह रहकर बसने का प्रारंभ कर देते हैं, जिससे कि एक समुदाय का निर्माण होने की प्रक्रिया नौपाषाण युग के दौरान होने लगती है। जो सबसे पहले जानवर जिस जानवर को पालतू बनाया गया था वह था कुत्ता। तो आपको ध्यान में रखना किस जानवर को मानव द्वारा सबसे पहला पालतू बनाया गया था तो वो होगा कुत्ता। और उसके बाद की बात किया जाए तो भेड़ बकरी आते हैं। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसल कौन सी है? तो गेहूं है। तो ये भी एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसल क्या है? तो गेहूं है। उसके बाद का बात किया जाए तो वो जौ है। तो सबसे प्राचीन फसल क्या है? तो गेहूं है।
इस काल के दौरान क्या होता है, औजार की धार को और अधिक पैना करने के लिए उन पर पॉलिश चढ़ाई जाने लगी। तो जैसा कि देखिए, पूरा पाषाण काल के दौरान औजार काफ़ी बड़े हुआ करते थे। मध्य पाषाण काल के दौरान औजार छोटे होने लगे और नव पाषाण काल के दौरान औजार पर उसकी धार को बढ़ाने के लिए उस पर पॉलिश चढ़ाई जाने लगी। नव पाषाण युग के पूरा स्थलों से कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं, यानी कि मिट्टी के बर्तन का प्रयोग का प्राचीनतम साक्ष्य नव पाषाण काल के दौरान होने लगता है। कभी-कभी इन पर अलंकरण भी किया जाता था। अगर नौ पाषाण काल के पूरा स्थल की बात किया जाए तो इसके महत्वपूर्ण स्थलों में आते हैं बुर्ज होम, जो कि कश्मीर में है। यहाँ के लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे जिन्हें गर्तावास कहा जाता है। तो बुर्ज होम कहाँ पे है, जो कि एक नौ पाषाणकालीन स्थल है, कश्मीर में है। यहाँ के लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे जिन्हें गर्तावास कहा जाता है। अगला महत्वपूर्ण स्थल है मेहरगढ़, जो कि पाकिस्तान में है, बलूचिस्तान पाकिस्तान में। यह ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। मेहरगढ़ से कृषि का प्रथम उदाहरण प्राप्त होता है। तो आपसे पूछा जाएगा कृषि का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलता है, तो मेहरगढ़ से मिलता है। चकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष भी यहाँ से मिले हैं। कब्रों में मृतकों के साथ कुछ सामान रखे जाते थे। तो कब्रों में यहाँ के जो कब्र मिले उसमें मृतकों के साथ कुछ सामान भी रखे गए मिले हैं। अगला महत्वपूर्ण स्थल है दाऊजली है हेडिंग, जो कि असम में है। यह पूरा स्थल चीन और म्यांमार की ओर जाने वाले रास्ते में ब्रह्मपुत्र की घाटी की एक पहाड़ी पर है। यहाँ खरल और मूसल जैसे पत्थरों के उपकरण मिले। तो यहाँ से खरल और मूसल जैसे पत्थरों के उपकरण मिले हैं। इससे पता चलता है कि यहाँ के लोग भोजन के लिए अनाज उगाते थे। यहाँ से जे जेडराइट पत्थर मिला है, संभवतः यह पत्थर चीन से आया होगा। और यहाँ से कास्टम यानी कि अति प्राचीन लकड़ी जो कि सख्त होकर पत्थर बन गए के औजार और बर्तन मिले हैं। तो दोस्तों ये था पाषाण काल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो कि एन सी ई आर टी और लुसेंट जैसे काफ़ी महत्वपूर्ण बुक से उठाए गए थे। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई क्यूरी है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसके नेक्स्ट टॉपिक के साथ।